हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Polytechnic 1st semester के स्टूडेंट्स के लिए Applied Physics के model paper के बारे में कि फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जामिनेशन में आपको किस तरीके से Applied Physics का पेपर पूछता है, कितना टाइमिंग रहता है एंड कितना पासिंग मार्क्स रहता है, ये सब के बारे में इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। सो इससे पहले हम इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical। And अगर आप एक मोटिवेशनल वीडियोस देखना पसंद करते हैं, अच्छी अच्छी वीडियोस, दिमाग फ्रेश करने वाले वीडियोस देखना पसंद करते हैं, तो हम अपनी टिकटॉक प्रोफाइल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं। आप वीडियो के एंड में जाके उस लिंक पे क्लिक करके हमारी टिकटॉक की मोटिवेशनल वीडियोस देख सकते हैं। बहुत अच्छी तरीके से उसमें बताया गया है किस तरीके से आपको क्या करना है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको, आपके लिए स्टूडेंट्स मोटिवेशनल वीडियोस बनाई गई हैं, तो जाके एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। तो चलिए दोस्त, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम टाइमिंग की बात करते हैं कि टाइमिंग क्या रहता है। तो टाइमिंग रहता है जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे दो घंटा तीस मिनट, यानी कि ढाई घंटे का पेपर रहता है आपका, ठीक है। मैक्सिमम मार्क्स पचास नंबर का ये पूरा टोटल पेपर होता है, जिसमें आपको सत्रह पासिंग मार्क्स रहता है, यानी कि सत्रह नंबर आपको पास होने के लिए लाना पड़ता है। इसके, इससे अगर कम नंबर लाते हैं तो आप बैक, आपको उस सब्जेक्ट में बैक लग जाती है, ठीक है। तो इससे पहले हम इस वीडियो को स्टार्ट करें, आपसे बताना चाहते हैं कि अगर आप एक सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट हैं तो वीडियो के एंड में चले जाइए, क्योंकि इंग्लिश वाला सेक्शन हम वीडियो के एंड में बताएंगे आपको। फिलहाल हम हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स के लिए अभी हिंदी वाला पेपर जो है वो आपको दिखा रहे हैं और उसके बाद से समझा रहे हैं। सेम क्वेश्चन वही रहेगा, केवल इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स वीडियो के एंड में चले जाइए और आपको वहाँ पर इंग्लिश वाला सेक्शन देखने को मिल जाएगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे नोट के अंतर्गत दिया है सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, यानी कि जितने भी प्रश्न आपको यहाँ पे पूछे जाएंगे सबका उत्तर देना है, यानी कि प्रत्येक प्रश्न आपका अनिवार्य है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न की अगर बात करें तो पहले प्रश्न में किन्हीं दस खंडों के उत्तर देना है और कुल बारह, I think बारह क्वेश्चन पूछा गया है जी। यहाँ पे देखिए बारह क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, जिसमें किन्हीं दस प्रश्नों को आपको उत्तर देना है, ठीक है। तो कोई भी दस प्रश्न का आप उत्तर दे सकते हैं। अब आपको चूज़ करना है कि कौन-कौन सा प्रश्न आप करेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन का पैटर्न आप देख लीजिए, प्रत्येक प्रश्न के लिए एक एक नंबर आपको मिलेगा। तो अगर आप दस प्रश्न करते हैं तो दस नंबर आपको प्रश्न नंबर एक से मिल गया, ठीक है। तो प्रश्न नंबर एक में टोटल बारह प्रश्न हैं, जिसमें किन्हीं दस प्रश्नों को आपको करना है, तो आप इसमें से चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन का कुछ पैटर्न ये रहा।
और बढ़ते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ कि दूसरा क्वेश्चन आपको किस तरीके से पूछेगा। तो दूसरा क्वेश्चन आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि किन्हीं पांच खंडों के उत्तर दीजिए, और यहाँ पे सात प्रश्न पूछा गया है जिसमें किन्हीं पांच प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं और प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का है। तो अगर आप पांच प्रश्न करते हैं तो दस नंबर का प्रश्न नंबर दो भी हो गया, ठीक है। और इस क्वेश्चन का पैटर्न आप देख सकते हैं कि विमीय विश्लेषण की सीमाओं का उल्लेख कीजिए, दो सदिशों के अदिश और सदिश गुणनफल से आप क्या समझते हैं, ठीक है, ध्रुवीय उपग्रह क्या है, इनके उपयोग बताइए। तो बड़ा शॉर्ट में इसका आंसर आप दे सकते हैं और बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो अगर आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है, चैनल के माध्यम से या फिर सेल्फ स्टडी के माध्यम से, तो आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रश्न नंबर दो जो है वो दस नंबर का आपका है, यानी कि पांच प्रश्न अगर करेंगे तो प्रत्येक प्रश्न का दो नंबर, तो पांच प्रश्न का दस नंबर हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो है प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन में आपको किन्हीं दो खंडों का हल करना है, यानी कि किन्हीं दो खंडों को सॉल्व करना है। और यहाँ पे तीन प्रश्न पूछा गया है जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ये विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है क्योंकि ये पाँच नंबर का एक प्रश्न है, तो दो अगर क्वेश्चन करते हैं तो दस नंबर आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन का पैटर्न कुछ इस तरीके से है कि रो घनत्व और टी पृष्ठ तनाव वाले द्रव की सतह पर बनी लघु तरंगों की चाल भी बराबर under root two pi T upon rho lambda है, जहां लैम्डा तरंग दैर्ध्य है। विमीय विधि द्वारा इसकी प्रामाणिकता की पुष्टि कीजिए, यानी कि इसको प्रामाणिकता की पुष्टि करना है कि ये विमीय विधि द्वारा सही है या फिर नहीं है। तो इन सब चीज़ों को हम बताएंगे अपने चैनल पे, तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिए। फर्स्ट सेमेस्टर की प्रिपरेशन जो है वो अगस्त के फर्स्ट वीक से हम स्टार्ट कर देंगे, तो इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। हम हैं और पिछली बार भी हम अपने चैनल पे जो है वो प्रिपरेशन कराए थे और इस बार भी हम इस चैनल पे प्रिपरेशन कराने वाले हैं। दूसरा प्रश्न का पैटर्न आप देख सकते हैं कि अभिकेंद्रीय त्वरण की परिभाषा दीजिए और आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर भी चाल से घूमते हुए एक कण के लिए अभिकेंद्रित त्वरण का व्यंजक प्राप्त कीजिए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको करनी है। उसके बाद से एक न्यूमेरिकल दिया है और परिभाषा पूछा है जो पाँच नंबर का है आपका। तो कुल मिला के प्रश्न नंबर तीन जो है वो दस नंबर का है, जिसमें दो प्रश्न केवल आपको करने हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं चौथे क्वेश्चन को। चौथे क्वेश्चन पे तो चौथे क्वेश्चन में भी किन्हीं दो खंडों को करना है और यहाँ पे तीन प्रश्न पूछा गया है। जैसा कि आप प्रश्न का पैटर्न देख पा रहे होंगे कि आर त्रिज्या का एक गोला क्षैतिज से थीटा कोण पर झुके हुए तल पर घूर्णन गति प्रारंभ करता है, इसके रेखीय त्वरण के लिए व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन का भी पैटर्न देख पा रहे होंगे। तीसरा क्वेश्चन न्यूमेरिकल है, ठीक है। तो किन्हीं दो क्वेश्चन को आप करते हैं तो आपको दस नंबर मिल जाएगा, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन पाँच नंबर का आपका होगा, ठीक है। तो ये ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो हार्ड नहीं हैं, बस आपको केवल पढ़ाई करना है, सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप सॉल्व होती जाएंगी।
बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन में भी आपको कोई दो क्वेश्चन करना है। इसमें तीन प्रश्न पूछा गया है। प्रश्न का पैटर्न आप देख पा रहे होंगे कि द्रव से संबंधित पृष्ठ तनाव और श्यानता गुणों को समझाइए, द्रवों के प्रवाह में रोनाल्ड संख्या का क्या महत्व है ये भी बताना है। तो ये अगर आप एक क्वेश्चन करते हैं तो पाँच नंबर मिलेगा, बाकी ये दो क्वेश्चन करते हैं तो पाँच नंबर मिलेगा, यानी कि तीनों में से कोई दो करना है आपको, ठीक है। तो तीनों में से अगर आप दो करते हैं तो आपको दस नंबर मिल जाएगा। तो यही टोटल जो है वो आपका पेपर है जो कि हिंदी वर्जन के लिए है। अगर आपको ये पेपर समझ में आया तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और कब से आप जो है वो इस चैनल से तैयारी करने वाले हैं ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब चलिए सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए मॉडल पेपर दिखा देते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ यहाँ से आपका स्टार्ट है। आप क्वेश्चन का पैटर्न देखते जाइए, सेम जितना क्वेश्चन उसमें भी करना रहता था उतना क्वेश्चन आपके में भी करना रहेगा। आंसर एनी टेन पार्ट्स, यानी कि इसमें ट्वेल्व पार्ट है, आपको कि, किन्हीं टेन पार्ट को करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन का पैटर्न आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपके लिए है आंसर एनी फाइव क्वेश्चंस, तो फाइव क्वेश्चन इसमें करना है। और इसमें कितना क्वेश्चन दिया है, सात क्वेश्चन दिया है, जिसमें से पाँच क्वेश्चन आपको करने हैं। प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर के हैं, तो पाँच नंबर क्वेश्चन करेंगे तो दस नंबर आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन का पैटर्न आप देख सकते हैं, इसमें कह रहा है अटेम्प्ट एनी टू पार्ट्स, यानी कि किन्हीं दो प्रश्नों को करना है और यहाँ पे तीन प्रश्न दिए गए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को सूचित कीजिए कि अगस्त के फर्स्ट वीक से हम तैयारी स्टार्ट करने वाले हैं। तो आप कितना एक्साइटेड हैं इस चीज़ को लेके आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चौथे प्रश्न में आपको दो पार्ट करने हैं, जैसा कि आप क्वेश्चन का पैटर्न देख सकते हैं। उसके बाद से लास्ट क्वेश्चन है आपका पाँचवा, जिसमें भी आपको दो ही क्वेश्चन करने हैं और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए पाँच नंबर आपको दिए जाएंगे। तो यही पूरा टोटल पेपर था। आपको ये मॉडल पेपर कैसा लगा? ये 2018 का है, यानी कि 2018 का है। तो ये अगर ऐसे ही एग्ज़ाम में आया हुआ है 2018 में, ये सेम पेपर 2018 का है, तो ऐसे ही आपका 2019 में आने वाला है। तो क्या सोचते हैं इस पेपर के बारे में? आपको क्या लगता है कि जो प्रश्न पूछे गए थे वो इजी हैं या फिर हार्ड है? हमें कमेंट में बताइए। और कितनी जो है वो आपकी रैंक आई थी पॉलिटेक्निक में, ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो हम हमारे कमेंट बॉक्स में जाके बताइए कि किस जो है वो सब्जेक्ट पे आप मॉडल पेपर देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।